हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class seventh English Honeycomb book का chapter number eight fire friend and foe के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Hope you all are fine. Please subscribe the channel, अभी की अभी प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। ओके, नेक्स्ट करते हैं अब हम स्टार्ट आपके MCQs. So first MCQ is here, water should not be used on fire caused by fuel, dry leaves, oil, electrical appliances. जो वाटर होता है हमें, सॉरी, जब आग लगी हो, फायर लगी हो, तो हम उन्हें उसके ऊपर वाटर नहीं यूज़ करना चाहिए। किसके ऊपर? जब इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हो उनके ऊपर, क्योंकि तब क्या होता है, करंट आने का डर रहता है। सो, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? D. Next, fire is a bad master if it is made by coal, made by electricity, under या फिर अंडर कंट्रोल। फायर क्या है? एक बैड मास्टर है। क्यों? कब? जब वो कंट्रोल ना किया जा सके। सो डी क्या है इसका करेक्ट ऑप्शन। सो ये आपके ना चैप्टर में काफ़ी सारे क्वेश्चंस, दो तीन MCQ इसी के ऊपर ही बनते हैं कि जो फायर है एक बैड मास्टर है, कब होएगा? जब उसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। आगे देखते हैं उन क्वेश्चंस को। देखिए सेम क्वेश्चन थोड़ा सा हटके है। Fire is a good servant but a bad worker, friend, master, leader. अभी अभी हमने पढ़ा जो फायर है एक गुड सर्वेंट तो है बट एक बैड क्या है? Master. So C is the correct option. Next, man's first experience of fire could be, man का जो फर्स्ट एक्सपीरियंस हुआ था फायर के साथ वो कैसा हुआ होगा? Lightning, rubbing stones, volcanoes, both B and C. अब देखिए रबिंग स्टोन्स का तो आपको बहुत अच्छे से पता है, ऐसे ही जो फायर थी वो ऐसे इन्वेंट हुई थी। एक जो वोल्केनोज इरप्शन होता है उससे भी फायर का पता लगा था। सो इसके दो करेक्ट ऑप्शन बैठते हैं B and C. So D option में आपके दोनों इंक्लूडेड है। सो क्या होएगा? डी होएगा इसका correct option, both B and C. Next, when the energy is released in the form of heat and light, it is, जब एनर्जी रिलीज होती है किस फॉर्म में, हीट और लाइट की में, तो उसको क्या कहा जाता है? Fire, a chemical reaction, light energy, both A and B. अब देखिए इसको हम फायर भी कहते हैं और एक ये क्या होती है, एक केमिकल रिएक्शन भी होता है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या जाएगा? D, both A and B is the correct option. Next, how does fire serve us, कि फायर से हमको क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, फायर हमारे किस काम की है। It is used to cook food, yes it is correct option. Warms our homes, yes अगर हम लकड़ी को थोड़ी देर के लिए जला दें, मतलब जो फायर होती है, फायर होती है तो उससे हमारा घर क्या रहता है, गर्म रहता है, वार्म रहता है। इलेक्ट्रिसिटी के भी काम आती है। सो सारे ही ऑप्शन करेक्ट है, तो किसके साथ जाएंगे हम? ऑल ऑफ दीज. डी क्या रहेगा इसका correct option.
Next, the temperature at which every fuel bombs is called. जो टेम्परेचर है जिसके ऊपर सारे के सारे फ्यूल्स बम्स होते हैं वो क्या नाम दिया गया है उसको? फ्लैश पॉइंट कहा जाता है उसको, ठीक है। बी क्या है इसका करेक्ट ऑप्शन। देखिए अब फ्लैश और फ्लश में ना कंफ्यूज मत हो जाइएगा, सिर्फ इन्होंने स्पेलिंग मिस्टेक करी है यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए। सो, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या जाएगा? Flash point. B is the correct option. Next, give the meaning of generate. Generate का मतलब क्या होता है? देखिए अगर जनरेट यहाँ पे दे रखे है और इधर जनरेटर दे रखा है तो ये तो बिल्कुल आपको कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है, इसको तो पहले ही कट कर दीजिए। डिस्ट्रॉय, किसी चीज़ को बनाने का मतलब होता है जनरेट, डिस्ट्रॉय तो उसका अपोजिट ही चला गया। नेक्स्ट आता है क्रिएट एंड प्रोड्यूस। सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या आएगा? प्रोड्यूस, किसी चीज़ को जनरेट करना, प्रोड्यूस करना, बनाना। सो डी क्या है इसका करेक्ट ऑप्शन। क्रिएट भी नहीं होएगा इसका मतलब वो क्रिएट थोड़ा क्रिएटिविटी से लिंक करता हुआ आ जाता है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा? डी, प्रोड्यूस। लाइक हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं फायर की हेल्प से, सो हम वो इलेक्ट्रिसिटी को क्या कर रहे हैं? प्रोड्यूस कर रहे हैं उससे, है ना। Next question, when carbon and hydrogen are combined with oxygen, जब कार्बन और हाइड्रोजन को कंबाइन किया जाता है ऑक्सीजन के साथ तो ये क्या कॉज करता है? ये फायर कॉज करता है। सो ए क्या होएगा इसका correct option. Next, fire can be a good servant created a bad master, both A and C. ये तो आपको प्रॉपर एक आपके चैप्टर में ये पूरी की पूरी एक फ्रेज दे रखा है कि फायर क्या है, एक गुड सर्वेंट है और एक बैड मास्टर है। सो, दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट दिए गए हैं, a good servant, a bad master. So A and C दे रखा है तो इसका करेक्ट ऑप्शन तो आएगा डी। पर मेरी एक और बात सुनिए, अगर इधर गुड की जगह बैड सर्वेंट होता तब क्या करते आप, और इधर बैड की जगह गुड होता और ऑप्शन एक और दिया जा जाता नन ऑफ दीज, तब आता correct option none of these. देखिए हमने अपोजिट कर दिया कि अ बैड सर्वेंट होता है और फायर क्या होती है, एक गुड मास्टर होती है, जो कि ये बिल्कुल ही गलत चीज़ है, इसमें से कोई भी करेक्ट नहीं होएगा। ओके, सो इधर करेक्ट ऑप्शन क्या जाता है, अ गुड सर्वेंट और a bad master, both A and C.
Next take the correct answer. इनमें से आपको सही ऑप्शन पे करेक्ट करना है। फायर क्या है? एक एनर्जी है। फायर क्या है? एक हीट एंड लाइट है। The fire is the result of a chemical reaction. Fire is a foe. देखिए जो फायर है वो फ्रेंड भी होती है, फो भी होती है, तो ये तो आधा अधूरा आंसर हुआ, तो डी तो इसका करेक्ट ऑप्शन होएगा नहीं। फायर एक एनर्जी है, ऐसा भी कुछ नहीं कहा गया। फायर एक हीट एंड लाइट है। अब आप कई बच्चे कहेंगे हीट और लाइट का तो जिक्र किया गया, पर वहाँ पे कंबाइन किसके साथ किया गया है, उसको ऑक्सीजन के साथ कंबाइन किया गया है। तो ये आपको आधा आधे अधूरे ऑप्शन दिए गए हैं। सो ए भी नहीं हुआ, बी भी नहीं हुआ और डी भी नहीं हुआ। पर जो सी है कि फायर किसका रिजल्ट है, केमिकल रिएक्शन का रिजल्ट है, ये बिल्कुल सही है। सो सी क्या है इसका करेक्ट ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट आता है fire brigade is an old concept, a band of fire fighters, a human chain, both A and B. जो फायर ब्रिगेड होती है, अगर कहीं आग लग जाती है तो फायर ब्रिगेड को बुलाया जाता है। रेड रेड कलर की आप सबने देखी ही होगी जो फायर ब्रिगेड होती है। सो, वो क्या होती है, काफ़ी a band of fire fighters. So B क्या है इसका correct option. Give the opposite of long. Long का अपोजिट दीजिए। लॉन्ग का अपोजिट क्या होएगा, शॉर्ट। बी क्या होएगा इसका correct option. Okay, long short. Please subscribe the channel, like कर दीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके बताइएगा आप सबको वीडियो कैसी लगी। So thank you students for watching. अगर किसी को कोई डाउट हो सो प्लीज़ वो कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकता है, मैं जल्दी से जल्दी उसका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगी। So thank you for watching.